आप सबके लिए फिर से एक गुड न्यूज़ है। आपकी जो करेक्शन विंडो की डेट थी आज तक थी, लेकिन वो इंक्रीज कर दी गई है। अब कब तक इंक्रीज हुई है और कितने बजे तक आप करेक्शन कर पाओगे, प्लस आप, आप करेक्शन कैसे करोगे, जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं करेक्शन में उन सबको मैं डिस्कस करूंगी आज के वीडियो में। चलो स्टार्ट करते हैं। CUET UG correction window कल रात में 8 बजे के लगभग ओपन हुई थी और अब आज रात तक उसकी लास्ट डेट थी, लेकिन अब उसे एक्सटेंड कर दिया गया है और 8 अप्रैल तक डेट रखी गई है। 8 अप्रैल रात के ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप लोग करेक्शन कर सकते हो। कोई भी गलती हो गई है करेक्शन में तो उसे आप सुधार सकते हो। और करेक्शन करने के बच्चों कोई पैसे नहीं लगते हैं। कब तक? जब तक आप कोई सब्जेक्ट ऐड नहीं करते हो। जब आप सब्जेक्ट ऐड करते हो तभी पैसे लगते हैं, अदरवाइज पैसे नहीं लगते हैं और किसी भी चीज़ के करेक्शन में पैसे नहीं लगते हैं। प्रोसेस ये है कि सिंपली आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको अपना एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड की ज़रूरत पड़ेगी। लॉगिन करने के बाद आपको आ, आपके सामने एक पेज ओपन होगा जहाँ पे लिखा होगा करेक्ट योर फॉर्म, उसी पे, पे आपको क्लिक करना है। आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा। उस पेज में सारा चीज़ें अगर टिक है तो बहुत अच्छी बात है। मैं पेज आपको दिखा दे रही हूँ, इस तरह का पेज ओपन होगा। उस पर अगर सारा कुछ टिक है तो बहुत अच्छी बात है। और उसके बावजूद भी आप अगर सब्जेक्ट या पेपर ऐड करना चाहते हो तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको ऑप्शंस दिख जाएंगे, वहां से आप पेपर ऐड कर सकते हो या कुछ भी चेंजेस कर सकते हो, ठीक है। और इसमें से अगर कुछ भी टिक नहीं है, यानी कि उसे आपको सही करने की ज़रूरत है, वो गलत है, आपका फॉर्म फिर एक्सेप्टेबल नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। और भी कोई दिक्कत कोई परेशानी आती है तो ज़रूर बताना। सर्वर प्रॉब्लम आ रहा है तो बच्चों बार बार ट्राई करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि सर्वर लोड कभी कभी पड़ जाता है, ठीक है। तो थोड़ा थोड़ा देर रुक रुक के आप ट्राई करते रहो। और अगर एप्लीकेंट्स नॉट फाउंड ऐसा लिख करके आ रहा है तो मतलब आपने फी पेमेंट नहीं कर रखी थी, आपका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं हुआ है और उसके लिए कुछ नहीं किया जा सकता, आपका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है। Okay, so this is all about the video. और कोई हेल्प चाहिए होगी तो ज़रूर बताना आप, मैं रेडी हूँ आपकी हेल्प के लिए। Bye, take care.